हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। दो बहुत बड़ी और मेजर अपडेट्स निकल के आ रही हैं जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। और जैसा कि आपको पता ही है कि कल जब मार्केट क्लोज हुआ तो ओवरऑल मार्केट में साथ के साथ yes bank में एक बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली। उसके पीछे का रीज़न अगर मैं आपको बताऊं तो डायरेक्टली yes bank का नहीं है। यहाँ पे जो ग्लोबल सिनेरियोज बनते हुए नजर आ रहे हैं, जो रिसेशन जैसा सिनेरियोज बनते हुए नजर आ रहा है, उसकी वजह से भी अगर आप देखोगे तो yes bank में गिरावट आई है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, क्या क्या मेजर इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, सोमवार को क्या हो सकता है। साथ के साथ आप मेरा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल तो ज्वाइन कर ही सकते हो, सो that जब मंडे को मार्केट ओपन होगा तो मॉर्निंग से ही मैं आपको अपडेट देना स्टार्ट कर दूंगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी को भी चेंज कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दी है, वहाँ से जाके आप ईजिली ज्वाइन कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे सबसे पहले दिखा देता हूँ, जो ग्लोबल मार्केट के हालचाल है ना, वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब चल रहे हैं। आप यहाँ पे डाउ जोन्स देखो तो कल का सिनेरियो जो देखने को मिला 1.62% के आसपास की क्लोजिंग नेगेटिव में। यहाँ पे आप एस एन पी 500 देखो 1.72% यानी कि करीबन करीबन 2% की गिरावट। नैस्डैक कॉम्पोजिट में भी करीबन करीबन 2% की गिरावट। और अगर आप रसेल 2000 इंडेक्स को देखो भी तो 2.5% की गिरावट है। तो जो भी लोग ये बोल रहे हैं कि इंडियन स्टॉक मार्केट की हालत ख़राब हो गई है या फिर शेयर सारे ही ख़राब हो गए, कंपनी सारी ख़राब हो गई है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप यहाँ पर देख ही पा रहे हो कि ग्लोबल मार्केट सिनेरियो जो है वो काफ़ी हद तक ख़राब निकल के आ रहा है। सबसे बड़ा और मेजर कंसर्न जो अभी इस टाइम पे इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए है या फिर इंडियन इकोनॉमी के लिए, वो ये है कि जो यूएसडी और आईएनआर यानी कि इंडियन रुपीज़ और डॉलर का रेशियो बहुत ही ज़्यादा ख़राब होते हुए नजर आ रहा है। अभी तक का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट देखने को मिल रहा है 81.06। तो ये अगर कंट्रोल नहीं होता है तो इससे काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट इंडियन स्टॉक मार्केट पर पड़ेगा और इंडियन इकोनॉमी पे भी पड़ेगा। लेकिन अगर आप देखोगे, ये सारी चीज़ें मैंने आपको नेगेटिव बताई अभी तक, एक चीज़ पॉजिटिव ये भी है कि इन सारे सिनेरियोज के बाद जो ऑयल के प्राइसेस हैं वो काफ़ी हद तक कम हो गए हैं। जैसे कि आप यहाँ पे क्रूड ऑयल देख पा रहे होगे 79 के आसपास और ब्रेंट क्रूड आप देख पा रहे होगे 86 के आसपास है। और ये चांसेस ये हैं कि आपको 65 से 60 के बीच में, 60 टू 65 के बीच में भी आते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़े बहुत पॉजिटिव माहौल क्रिएट कर रही हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको एक जस्ट ओवरव्यू दिया है, सो that जो भी लोग ये सोच रहे हैं कि कंपनी ही ख़राब हो गई है या फिर स्टॉक ही ख़राब है, उनको थोड़ा सा एक ब्रीफ आइडिया लगे कि ओवरऑल मार्केट में ही काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन है, वॉलेटिलिटी है, केवल एक कंपनी में ही नहीं।
अब मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ yes bank के सिनेरियो पर। Yes bank में अगर आप देखोगे कल के दिन काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली, करीबन साढ़े तीन परसेंट के आसपास। इससे पहले एक अच्छा खासा मूवमेंट भी आया था, लेकिन शेयर जो कि आपको साढ़े सत्रह तक के लेवल पे पहुंचते हुए नजर आया था, अब यहाँ पे सोलह रुपये के आसपास आ चुका है। अब लोगों को लग रहा है कि यहाँ पे क्या और ज़्यादा गिरावट हो जाएगी, क्या सच में शेयर फिर से वही बारह रुपये तेरह रुपये के लेवल पे आएगा, या फिर दिवाली तक बीस रुपये बाईस रुपये के चांसेस हैं। वो आगे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, पूरी वीडियो देखोगे तो आपको एक एक टारगेट पता चल जाएंगे। मैं आपको अगर यहाँ पे इसका वॉल्यूम का कुछ सिनेरियो दिखाऊं, काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव निकल के आता है। यानी कि अगर आप देखोगे एक हफ्ते का एवरेज अगर हम यहाँ पे देखें तो थर्टीन करोड़ के आसपास का वॉल्यूम है, ये बहुत बड़ा वॉल्यूम माना जाता है। फिर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे परसों ग्यारह करोड़ का वॉल्यूम आया था और कल बारह करोड़ का वॉल्यूम आया, यानी कि वॉल्यूम में कहीं से भी कमी नहीं है, लोग अच्छी खासी ट्रेडिंग इसमें कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखो तो चीज़ें कुछ ऐसी हैं कि yes bank ने पिछले कुछ महीनों में अच्छे खासे मूवमेंट्स दिखाए हैं और ये हर किसी के रडार पर आपको नज़र आता है। वॉल्यूम टॉपर के मामले में अगर हम यहाँ पे देखें तो इस लिस्ट में भी आपको yes bank देखने को मिल जा रहा है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और साथ के साथ इसकी डिलीवरी परसेंटेज भी अच्छी आ रही है, यानी कि पैंतीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस परसेंट के आसपास तो डिसेंट देखने को मिलती हैं। तो ये सारा सिनेरियो मैंने आपको अभी तक बताया, अब एक एक करके मैं आपको अपडेट पर लेकर चलता हूँ। सबसे पहली अपडेट निकल के आ रही है, Yes Bank says it can exit reconstruction scheme once the RBI confirms compliance certificate. आपको जैसा कि पता ही है कि जब yes bank की हालत ख़राब हुई तो यहाँ पे एक रिकंस्ट्रक्शन स्कीम बनाई गई, जिसमें बहुत सारी कंपनीज ने अच्छा खासा निवेश किया और yes bank को बचाया। अब उस रिकंस्ट्रक्शन स्कीम में एग्जिट करने का यहाँ पे अनाउंसमेंट हुआ था कि हम एग्जिट करने वाले हैं बहुत ही जल्दी, कुछ महीनों पहले। लेकिन अब यहाँ पे ये जो सिनेरियो है वो ये बनते हुए नजर आ रहे हैं कि yes bank तभी रिकंस्ट्रक्शन स्कीम से एग्जिट कर सकता है जब तक आरबीआई इनके कंप्लायंस सर्टिफिकेट को कंफर्म ना करे। तो ये एक चीज़ निकल के आती है। तो अभी तक कंफर्मेशन कोई निकल के नहीं आ पाया है, इसी वजह से अभी रिकंस्ट्रक्शन स्कीम से एग्जिट नहीं हो पाएगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो yes bank ने 15 जुलाई को इसी के रिगार्डिंग यानी कि रिकंस्ट्रक्शन स्कीम के रिगार्डिंग ही क्लैरिफिकेशन दिया था, लेकिन अब यहाँ पे जो चीज़ें निकल के आई हैं वो ऑफिशियली yes bank की तरफ से ही निकल के आई है और इन्होंने बोला है कि हम तभी एग्जिट कर पाएंगे जब तक यहाँ पे कंप्लायंस सर्टिफिकेट आरबीआई ना दे दे। ये आप पूरा तो यहाँ पे देख ही पा रहे होगे। साथ के साथ अगर आप यहाँ पे देखो सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आती है वो ये है कि yes bank ने 23 सितंबर को कहा कि वो आप यहाँ पे रिकंस्ट्रक्शन स्कीम से एग्जिट तभी कर सकते हैं जब इनका।
जो लॉक इन पीरियड है तीन साल का, जैसा कि आप सभी को भी पता है कि जब उस टाइम पे चीज़ें ख़राब हुई थी तो स्टॉक्स जिनके पास बहुत ज़्यादा एक पर्टिकुलर लिमिट थी तो उस पर लॉक इन लगा दिया गया था कि यानी कि वो एग्जिट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे भी वही बताया गया है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो yes bank को जो कंफर्मेशन है डिपॉजिटरी से, यानी कि सी डी एस एल और एन एस डी एल से, वो मिल चुकी है। और अगर आप देखो तो तेरह मार्च को यहाँ पे आपको जो लॉक इन है वो ख़त्म होते हुए नजर आने वाला है। तो उन लोगों के लिए जिनके शेयर्स लॉक इन में डले हुए हैं उनके लिए एक अच्छी खबर है, उनके लिए एग्जैक्ट डेट आपको यहाँ पे देखने को मिल गई है। अब ये तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी। अब इससे पहले भी एक न्यूज़ निकल के आई थी जो भी yes bank के लिए बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ थी, जैसे कि यहाँ पे आर गांधी को अपॉइंट किया गया था आपको नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की तरह। अब ये आपको पता ही है कि डिप्टी गवर्नर रह चुके हैं आरबीआई के। अब जब इतना अच्छा खासा सिनेरियो बन रहा है, यानी कि इनके अंडर ही सारी चीज़ें ली जाएंगी, तो आप सोच पाओगे कि yes bank की जो आने वाली टाइम में चीज़ें हैं वो काफ़ी हद तक एक अच्छे लेवल पे ही जाने वाली हैं और चीज़ें कुछ ऐसी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव बनती हैं। अब सबसे पहले जो मेन चीज़ निकल के आई वो मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर टारगेट्स क्या-क्या हैं। जो हमारी मेन चीज़ निकल के आती है वो आपको यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली सुमित बगाड़िया ने क्या बोला है, इनको आप सभी जानते भी होंगे, ये आपको जी न्यूज़ पर भी देखने को मिल जाते हैं। इन्होंने क्या बोला है वो मैं आपको बताता हूँ। इन्होंने बोला है जो शॉर्ट टर्म के टारगेट हैं yes bank के वो अट्ठारह रुपये से लेके बाईस रुपये तक के रह सकते हैं। सबसे पहली बात शॉर्ट टर्म के, और दूसरी बात अट्ठारह रुपये से बाईस रुपये के बीच में। अब यहाँ पे तीसरी चीज़ निकल के आती है वो ये है कि आपको चौदह रुपये का स्टॉप लॉस भी मेंटेन करके रखना चाहिए, यानी कि जिन भी लोगों ने आठ पे, नौ पे, दस पे या फिर बारह से तेरह पे भी आ, एक अच्छा खासा अमाउंट उठाया है, अगर उनका स्टॉप लॉस आप चौदह का मेंटेन कर लोगे तो भी आपको एक कुछ ना कुछ तो फ़ायदा हो गई अगर शेयर में गिरावट हो भी जाती है तो। लेकिन यहाँ पे ये बताया गया है कि अगर शेयर ने बीस रुपये या बाईस रुपये के लेवल को क्रॉस कर दिया और सस्टेन कर गया तो यहाँ पे आपको चवालीस रुपये के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप स्ट्रेटेजी बना सकते हो। बाकी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।